हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ khoya ka paratha. ये बनाना बहुत ही आसान है। आप बच्चों को इसे सुबह या शाम के नाश्ते में दे सकते हैं या फिर टिफ़िन में भी बनाकर इसे दे सकते हैं। ये काफ़ी हेल्दी होता है खाने में भी। तो चलिए फिर इसको बनाते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन में थोड़ा सा घी डालेंगे। ये मैंने एक चम्मच के करीब घी डाला है। फिर जैसे ही घी मेल्ट हो जाए फिर हम इसमें कुछ Dry fruits डालेंगे। आप अपने मनपसंद का कोई सा भी Dry fruits इसमें डाल सकते हैं। तो इसको मैंने अच्छे से क्रश करके डाला है। और फिर उसके बाद ये मैंने खोया खोया लिया है। तो ये लगभग 200 ग्राम खोया है। तो इसे मैंने घर में ही बनाया था और ये कुछ बचे हुए दूध थे हमारे घर में, तो उसको मैंने उबाल कर इस तरह से खोया बनाया है। और इसे मैंने फ्रिज में रखा था, इसलिए थोड़ा सा ये जम गया है, तो इसे मैंने क्रश करके इसमें डाल दिया है। फिर हम इसमें 1 कप चीनी डाल देंगे और चीनी के मेल्ट होने तक इसको चलाते रहेंगे। और जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए तब हम इसमें एक छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे और इन सबको थोड़ी देर के लिए अच्छे से चला लेंगे। तो खोया भी काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो तब तक के लिए हम आटा गूंथ लेते हैं। तो इसके लिए हम 2 कप आटा ले लिए हैं गेहूं का और उसमें चुटकी भर नमक डालेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह का हमें सॉफ्ट डो तैयार कर लेना है। तो अब हम इसे थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। और ये हमारा स्टफिंग भी ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसकी छोटी-छोटी गोलियां बना लेंगे। तो इस तरह से हम सारे तैयार कर लेंगे। तो 10 मिनट हो गए हैं और ये हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। तो इसकी भी हम लोइयाँ निकाल लेते हैं। तो सारे लोइयाँ इसी तरह से हमने तैयार कर ली हैं। तो उसमें से एक लोई हम ले लेंगे और उसमें हम ये स्टफिंग भरेंगे खोया का। जैसे हम पराठा बनाते हैं, आलू का पराठा वगैरह, उसी तरह से ही इसे भी बनाना है।
इसे बेलने से पहले हाथों से इस तरह से अच्छे से प्रेस करते हुए फैला देना है। इसे डायरेक्ट बेलन से हम बेलेंगे तो फिर ये पराठे फट भी सकते हैं। तो इसीलिए हम पहले हाथों से इस तरह से प्रेस करते हुए इसे बड़ा कर लेंगे। उसके बाद हम इसे हल्के हाथों से बेलेंगे। तो ये देखिए, मैंने हाथों से इस तरह से प्रेस करते हुए थोड़ा सा बड़ा कर लिया है। उसके बाद हम इसे हल्के हाथों से बेलेंगे। तो इससे क्या है कि ये जो हमारे पराठे हैं ये फटते नहीं हैं। तो ये हमने बेल लिया है। अब हम एक तवा गरम कर लेंगे और उसके बाद इन पराठों को अच्छे से पहले ऐसे ही सेक लेंगे। उसके बाद हम इसमें घी अप्लाई करेंगे। आप इसमें बटर भी लगा सकते हैं। तो ये मैंने घी लगाया है, तो दोनों तरफ अच्छे से घी हम लगाएंगे और दोनों तरफ अच्छे से सेक लेंगे। तो ये हमने अच्छे से सेक लिया है और ये हमारा khoya ka paratha बनकर तैयार है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चे इसे बड़े चाव से खाएंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.